नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सक्षमता परीक्षा के दूसरे दिन द्वितीय पाली की परीक्षा रद्द। Test match में debut के बाद पहली बार Bihar पहुंचे Akash Deep. किसानों को कृषि कार्य के लिए मुफ्त में मिलेगी बिजली का कनेक्शन। BSEB ने ग्यारहवीं और नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तिथि की घोषणा की। Bihar में भ्रष्टाचार के खिलाफ लागू होगा नया कानून। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सक्षमता परीक्षा के दूसरे दिन द्वितीय पाली की परीक्षा हुई रद्द। Bihar में नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया है और कई शिक्षकों ने परीक्षा का बहिष्कार किया था, लेकिन इसके बावजूद शिक्षक परीक्षा दे रहे हैं। इसी कड़ी में Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने दूसरे दिन की द्वितीय पाली की परीक्षा को रद्द कर दिया। आपको बता दें कि तकनीकी कारणों की वजह से परीक्षा को रद्द किया गया है। Bihar बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक ने विज्ञप्ति जारी की और इसके जरिए सभी को इस बात की जानकारी दी। राज्य में बावन केंद्रों पर दूसरी पाली की परीक्षा के दौरान तकनीकी परेशानी पैदा हुई और बताया जाता है कि परीक्षा केंद्र में दो घंटे बैठने के बाद कई परीक्षार्थियों को इस बात की जानकारी दी गई। Test match में debut के बाद पहली बार Bihar पहुंचे Akash Deep. रांची में इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए Test match में टीम इंडिया को नया सितारा मिला। मालूम हो कि इस मैच में Akash Deep ने debut किया और उसके बाद पहली बार वो Bihar पहुंचे हैं। उन्होंने पहली पारी में शानदार गेंदबाजी करते हुए तीन खिलाड़ियों को आउट कर दिया था। टीम इंडिया में बेहतरीन प्रदर्शन के बाद Akash Deep रोहतास पहुंचे और यहां सभी ने उनका भव्य स्वागत किया। उनकी एक झलक बाहर पाने के लिए लोग बेताब दिखे, उनके आसपास लोगों की भीड़ जमा हो गई। आपको बता दें कि कई लोग उनके साथ तस्वीर खिंचवाना चाह रहे थे और Akash Deep ने इस दौरान सासाराम में स्वतंत्रता सेनानी निशांत सिंह की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। BSEB ने ग्यारहवीं और नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तिथि की घोषणा की। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने ग्यारहवीं और नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तिथि की घोषणा कर दी है। दोनों ही कक्षा के एग्जाम के शेड्यूल को जारी कर दिया गया है। जिला शिक्षा पदाधिकारियों को परीक्षा से संबंधित डिटेल को भेज दिया गया। ग्यारहवीं की परीक्षा तेरह मार्च से बीस मार्च तक आयोजित की जाएगी। वहीं प्रायोगिक परीक्षा इक्कीस और बाईस मार्च को ली जाएगी। तो इधर नौवीं की परीक्षा सोलह से बीस मार्च तक होगी। आपको बता दें कि पंद्रह मार्च को नौवीं की प्रायोगिक परीक्षा होगी। मालूम हो कि नौवीं और ग्यारहवीं के सभी छात्र और छात्राओं को वार्षिक परीक्षा में शामिल होना अनिवार्य है और इसके आधार पर ही वह मैट्रिक और इंटर में दाखिला ले सकते हैं। देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर Rajendra prashad की पुण्यतिथि आज। देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर Rajendra prashad की आज पुण्यतिथि है। इनका जन्म तीन दिसंबर को अठारह को Bihar के सिवान जिले में स्थित जीरादेई में हुआ था। आपको बता दें कि Rajendra prashad राजनीति के एक ऐसे सितारे हैं जो सदियों तक लोगों को प्रेरित करते रहेंगे। Bihar सरकार की सूचना और जनसंपर्क विभाग ने Rajendra prashad की पुण्यतिथि पर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। आपको बता दें कि डॉक्टर Rajendra prashad महात्मा गांधी से काफी अधिक प्रभावित थे और उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में काफी अहम भूमिका निभाई। चंपारण सत्याग्रह में वो महात्मा गांधी के काफी करीबी थे। वहीं कांग्रेस में वह दो बार अध्यक्ष चुने गए थे। किसानों को कृषि कार्य के लिए मुफ्त में मिलेगा बिजली का कनेक्शन। मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना फेज दो के तहत किसानों को कृषि कार्यों के लिए मुफ्त में बिजली का कनेक्शन दिया जाएगा। इसके लिए सात फरवरी से लेकर एक मार्च तक विशेष कैंप का आयोजन किया जा रहा है। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसान प्रखंड या पंचायत स्तर पर कैंपों में आवेदन कर सकते हैं और किसानों को सत्तर पैसों की दर से बिजली मिलेगी। मालूम हो कि कृषि से जुड़े काम के लिए पंप सेट के लिए किसानों को सरकार मुफ्त में बिजली का कनेक्शन दे रही है और इसके लिए सुविधा ऐप के जरिए भी आवेदन किया जा सकता है। आपको बता दें कि सरकार ने कृषि रोड मैप के तहत हर खेत तक पानी पहुंचाने के मकसद से इस योजना की शुरुआत की है। शिक्षकों के आश्रितों की अनुकंपा के आधार पर होगी नियुक्ति। Bihar में सरकारी स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों के निधन के बाद उनके निकटतम आश्रितों को सहायक और परिचारी पद पर उनकी योग्यता के अनुसार अनुकंपा पर भर्ती दी जाएगी। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने विधानसभा में इस बात की जानकारी दी। मालूम हो कि Bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से शिक्षकों की नियुक्ति ली जा रही है और उसमें अनुकंपा से नियुक्त होने का प्रावधान नहीं है। शिक्षा मंत्री ने जानकारी दी है कि परिचारी पदों पर सृजन की कार्रवाई की जा रही है। वहीं साल 2006 से लेकर के 2015 और फिर साल 2015 से 2023 तक जरूरी योग्यताधारियों को अनुकंपा पर नियुक्ति मिलेगी। वहीं साल 2006 से 2015 और फिर साल 2015 से 2023 तक जरूरी योग्यताधारियों को अनुकंपा पर नियुक्ति दी गई। वहीं साल 2015 से लेकर 23 के बीच अनुकंपा पर नियुक्ति का कोई आवेदन लंबित होगा तो इस पर फैसला लेने पर सरकार विचार करेगी। RJD एमएलए के फ्लैट से छापेमारी में ED ने कई कागजात को किया बरामद। RJD एमएलए के फ्लैट से छापेमारी के दौरान ED ने कई कागजात को बरामद किया है। ED की टीम ने भोजपुर और पटना दोनों के अलग-अलग इलाकों में छापेमारी की। बताया जाता है कि करीब 16 घंटे तक ये छापेमारी हुई। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस दौरान बड़ी संख्या में ED ने कागजात को बरामद किया। इन कागजातों में कई स्थानों में निवेश के साथ ही जमीन से जुड़े कागजात बरामद हुए हैं और जब्त सभी कागजातों की जांच की जाएगी। बताया जाता है कि रेड के दौरान बड़ी संख्या में अचल संपत्ति से जुड़े कागजात मिले। अरुण यादव को लालू परिवार का करीबी माना जाता है और इन पर आरोप है कि इन्होंने अवैध तरीके से संपत्ति अर्जित की।
Bihar में भ्रष्टाचार के खिलाफ लागू होगा नया कानून। Bihar में भ्रष्टाचार के खिलाफ नया कानून लागू हो सकता है और भ्रष्टाचार को लेकर सख्ती और बढ़ जाएगी। राज्य के सरकारी महकमे में होने वाली गड़बड़ी के लिए सरकार ने तैयारी कर ली है। इसे लेकर सख्त कार्रवाई सुनिश्चित होगी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में भ्रष्टाचार और माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई बनाने के नए प्रारूप को स्वीकृति मिली है। कहा जा रहा है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ ये नया कानून पहले के मुकाबले और सख्त हो जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ गंभीर श्रेणी का अपराध मानकर कार्रवाई की जाएगी और अपराध की सजा पांच से सात साल निर्धारित करने के प्रावधान नए कानून में किए जा सकते हैं। Khagaria में SFC के AGM घूस लेते गिरफ्तार। Khagaria में निगरानी विभाग की टीम ने एफएससी के अधिकारी शाहिद रजा को घूस लेते हुए गिरफ्तार किया है। इन्हें एक लाख पांच हजार रुपए घूस लेते गिरफ्तार किया गया। निगरानी की इस कार्रवाई से जिले के अन्य विभागों में हड़कंप मच गया। आपको बता दें कि ये पूरा मामला अलौली प्रखंड के हरिपुर गांव का है। यहां हाई टेक एग्रो उड़ान लिमिटेड के मिल संचालक संतोष कुमार से AGM शाहिद रजा चावल खरीद के बदले तीस हजार रुपए की मांग कर रहे थे और इसके बाद उन्होंने शिकायत दर्ज कराई। शिकायत के बाद इस मामले में कार्रवाई की गई है। राज्य खाद्य निगम के अधिकारी चावल की सप्लाई होने नहीं दे रहे थे और घूस लेने के दौरान इनकी गिरफ्तारी हो गई है। RJD ने बागी विधायकों को अयोग्य ठहराने की मांग की। RJD के सांसद और पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा ने एक वीडियो शेयर किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि विधानसभा में एनडीए में शामिल होने वाले सभी विधायकों को पार्टी अयोग्य ठहराने की मांग करती है। राजद ने अपने चारों विधायक संगीता कुमार, चेतन आनंद, नीलम देवी और प्रहलाद यादव को सदन की सदस्यता से अयोग्य ठहराने की मांग की। वहीं इनमें से किसी के भी पार्टी से औपचारिक तौर पर इस्तीफा नहीं दिया। मनोज झा ने कहा है कि तेजस्वी यादव को जन विश्वास यात्रा के दौरान लोगों का भारी सहयोग मिल रहा है और इससे भाजपा और जदयू डर चुकी है। उन्होंने कहा कि राजद के विधायकों का दल बदलना गलत है। Bihar में गैंगस्टर पर नकेल कसने के लिए बनेगा नया कानून। Bihar में गैंगस्टर पर नकेल कसने के लिए नया कानून बनेगा। Bihar पुलिस मुख्यालय में पुलिस दिवस का आयोजन हुआ और उसमें Bihar पुलिस के डीजीपी आरएस भट्टी के साथ पुलिस के कई बड़े अधिकारी शामिल हुए। इस दौरान डीजीपी ने कहा है कि Bihar में भी यूपी की तर्ज पर गैंगस्टर कानून बनाया जाएगा। खासकर सरकार की राशि में गबन करने वाले माफियाओं से सरकार उत्तर प्रदेश के गैंगस्टर कानून की तरह सख्ती से कार्रवाई करेगी। राज्य में तेरह करोड़ की आबादी पर दो लाख जवान कार्य कर रहे हैं। सबकी मदद के साथ Bihar की पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर रही है। विधायकों के टूटने के बाद महागठबंधन के नेताओं ने किया प्रदर्शन।
Bihar विधानसभा की कार्रवाई के दौरान विधायकों के टूटने पर महागठबंधन के नेताओं ने प्रदर्शन किया है। मालूम हो कि Bihar में एनडीए की सरकार के बनने के बाद महागठबंधन में लगातार टूट हो रही है। राजद और कांग्रेस के विधायक एनडीए में शामिल हो गए और उसके बाद महागठबंधन के नेताओं ने सदन के बाहर विरोध जताया। कांग्रेस में टूट पर पार्टी के विधायक दल के नेता शकील अहमद ने कहा है कि दो विधायक मुरारी गौतम और सिद्धार्थ भाजपा में शामिल हो गए और इसके बाद पार्टी ने उन्हें निष्कासित कर दिया है। इस मामले को लेकर विधानसभा के अध्यक्ष के पास याचिका डालेंगे, साथ ही उन्हें सदन से निष्कासित करने की मांग करेंगे। Bihar पहुंचे रक्षा मंत्री Rajnath singh का दावा, सीतामढ़ी में खिलेगा कमल। देश के रक्षा मंत्री Rajnath singh Bihar के सीतामढ़ी जिले में पहुंचे और यहां उन्होंने सीता जन्मभूमि पुनौरा धाम में माता सीता का दर्शन किया और उनकी पूजा अर्चना की। इस दौरान रक्षा मंत्री ने दावा किया है कि सीतामढ़ी में मां जानकी की कृपा से कमल खिलेगा। मालूम हो कि रक्षा मंत्री के दौरे को आगामी लोकसभा चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। रक्षा मंत्री ने सीतामढ़ी में कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की देश में विश्वसनीयता में इजाफा हुआ, उन्हें लेकर देश में शायद ही कोई ऐसा जगह होगा जहां पर कमल नहीं खिलेगा। मालूम हो कि सीतामढ़ी की लोकसभा सीट फिलहाल जदयू के पास है। यहाँ जदयू के सुनील कुमार पिंटू सांसद है। जमीन के बदले नौकरी मामले में लालू परिवार को मिली राहत। जमीन के बदले नौकरी मामले में लालू परिवार को बड़ी राहत मिली है। दरअसल राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा यादव को नियमित जमानत मिल गई है। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई हुई। पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी अपनी बेटी मीसा भारती और हेमा यादव के साथ कोर्ट पहुंची। इस दौरान कोर्ट ने तीनों आरोपितों को जमानत दे दिया। कोर्ट ने सुनवाई की तिथि 28 फरवरी निर्धारित की थी और इसके बाद इन्हें कोर्ट ने राहत दी। मालूम हो कि रेलवे में हुए कथित घोटाले के मामले में लालू परिवार से पांच लोग आरोपित बनाए गए। इनमें Lalu Yadav, राबड़ी देवी, मीसा भारती, हेमा यादव और तेजस्वी यादव शामिल हैं। भारत बनाम इंग्लैंड के आखिरी Test match में बुमराह की हो सकती है वापसी। भारत बनाम इंग्लैंड के आखिरी Test match में जसप्रीत बुमराह की वापसी हो सकती है। मालूम हो कि दोनों ही देशों के बीच आखिरी Test match धर्मशाला में खेला जाएगा। बताया जा रहा है कि इसमें जसप्रीत बुमराह की वापसी हो सकती है, जबकि केएल राहुल पांचवें Test match से बाहर हो सकते हैं। उनकी इंजरी के कारण उन्हें रिलीज किया गया। उनके दाहिने क्वाड्रिसेप्स की पिछले साल सर्जरी हुई थी और इसके बाद वो पूरी तरीके से फिट नहीं हुए हैं, इसलिए हो सकता है कि वो पांचवें Test match में भारतीय टीम के साथ नहीं खेले। हालांकि ये पूरी तरीके से उनके फिटनेस पर निर्भर होगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है उमेश श्रीदेव, राजकिशोर महतो, गोना शर्मा, नौशाद राजा, रजनीत मिश्रा, आनंद कुमार, मोहम्मद शकीर हुसैन, गौरी कुमारी, नवल किशोर झा, रविंद्र मघी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आरजेडी और कांग्रेस के पाला बदलने वाले विधायकों पर कार्रवाई की मांग पर आपकी क्या राय है?
आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।